तो आज आपके सामने मैं है सुस्रेटेड एक रचना लेकर आ गया हूं बहुत इसको लगाने से पहले में आपको कंडिशन थोड़ी से समझाओगा आगर आप कमजोर है न तो बहुत अच्छी तरीक से आजएगा और आच्छा मार कमी ला लेंगे एक जाम में इसलिए इसको जरू समझेगा अगर आप नहीं समझते हैं तो थोड़ा थोड़ा चीजे में समझेगा क्या है कि एक तिर्भुज किसी भी तरह होगा एक भुजा होगा दो हुजा हो तो माप तो हो गई जब इतनी बड़ी है तो माप ही होगा इसलिए तीनों की माप हमें पता होना यह तो कंडिसं दिया गया पेपर में नहीं दिया गया है कि तीनों भुजा तो इसका मतलब चौ demandé बाता हूं दे दिया जाता है तुसे दिकत नहीं हैं कोर से सारी मिलता है लेकिन हम फेसे समझें लिर भी यह कहोड है चैक तो यह भीशं के देने वाली है है बना रहना चाहिए तीनों भुजा का माप होगा कि यहां पर रहें UM हों तो यहां पर देखिए रहा है आपको यह बुजा है कि माप है dc सी बोला जा रहाए 6 cm फिर a b e b बोला जा रहाए 5 cm meeter इसके साथ साथ आपका एक इस में नहीं लिखा गया है कि दो विभए है कि अंतलब होना चाहिए और एंगिल आपका च्षी एंगी हम लिखा apt को इंश कि को लिखाक ओए है कोई तिक के जूबवरत होगो दो को President Co gonna. कोई नहीं ज्शेश है तो हम क्या जहां दीजिएगा क्या है यहां पर है यहां से मैं 6 cm यह खींच लिए ठीक है यह यह हमारा हो गया क्या BC क्या हो गया BC जो कि है कितना आपका बताए गया 6 cm कितना है 6 cm उसके बाद बोल रहे हैं इसमें देखिए कि ए भी 5 cm मतलब ए कहीं पर होगा भी यह तो है नहीं जो कि ए से लेगर के बी डगाए गया किया तक बी टक आप हो बाल depth हुगा और यहां पर भी पूल인가 ऑंगिंज कितना हो का साट हर्स होगा इसका मतलब कि यह ओर प्या कि पूं की कितना होगा साट हर्स हूं साप हैं साथ हर्स बनाने कि लिए यह उसको कुछ भी करना ठीक अब यहां पर जहां यह काटा था ना यहां पर रखके आप एक चौप लगाईएगा और यह जो चाप लग गया यह हमारा सिष्टी का कट गया ध्यान देने वरी बात है कि इसको भी आपको लिखना नहीं है क्योंकि यहां देखिए यहां पर बोले यह भी पांच है तो इसी बी के बाद आपका ए आएगा तो एभी आपका पांच है इसको पांच ही खीचना है ध्यान दीजिएगा कितना पांच खीचना है बस तो यहां से हम क्या करेंगे इसको हम पांच केवल खीचेंगे बाकिया आपको खीचने की जरूरत नहीं है आ है यहां यहां तक हो गया है फिके पांच से एपर हम अम अब जो बनाना पड़े गए पहले अगर उतना बनाएंगे तभी का होगा नहीं होगा नहीं का और इस भूचा को हम ऐसे ही मिला देंगे जो तीसरी भूजा है अपने आप जो भी रहेगी माप निकल जाएगी इसे कोई आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए यह हो गया आपका बन गया है अब यहां पर चो कंडिसर में इस में समझना क्या है तिर्भुज रहेगा पैर पूइंट तीर्भुज में तीनों भुजाएं दी रहेंगी अगर नहीं भुजा दी है तो कोड दीया जा सकता है और इसका रच्ना करना रिधुन मतलब लिखना भी है, वर नहां भी है उसके पाद भूज हए तिरभुजढ़ ABC की संखपो भूजह 3-4 कि अथाई कि यही पॉ vind है ना, 3-4 Whether your time, 3-4 left इसका मतलब हम जो उपर है पहले हुआ इसको देख लिए जो नीचे है हें तो कुल जो होगा उत्रना हमिए चाप काटना थिक यह ल्गतैंगी जयसर कितने बनाएगे यह के यह किरड है यहां से देखी बराबर तीन खाना करते हैं एक खाना दो यह तीन के जार चार खंड नहीं जो सबसे बड़ी रहेगी वहीं भूजा लेदा चाओ नीचे उपर हो काई पर भी उसने बता हमें बड़ी वारी पर चेक आपके लिए आसाल रहेगा चार खंड लिए ठीक है इसके बाद हम चार कर लिए तो चार से हम उसको मिला देंगे अपने आपको जो हमारा बुज़ा था उसको हम चार से मिला देंगे ठीक है तो हम इसको चार से क्या करते हैं मिला देते हैं यहां से चार से मैंने मिला दिया लास्ट डोला पॉइंट हमें मिलाना है आप देखिए इसमें बोला गया है कि चार के बाद तीन पे हमें रिटन होना है तीन पे हमें फिर से बनाना है और इसके समांतर किसी के समांतर जब कभी बना रही हो तो जहां से ट्रेखा टाच हुई है क्या कर कि आगे ऐसे मैंने इस बोला गया था चार पे तो मैंने चार पिर अब तीन फिर बोला जाई दिन प्रख एक जाए यहां पर पार हमें नहीं करना देहान दीजिएगा इस तरीखे से कर दिए, ठीक है? अब हमें क्या करना है? इसका माप लेना है किया है। माप कैसे लिए जाएगा? थोड़ा साफ कम ज़्यादा करके आप इसको देख लिएगा, कहा पर काट रहा है, देखिए कि वीच वीच कट रहा नहीं कट रहा तो इससे देखी वीच कट लगने के ओगंते जैसे इसे पर रगने काट Kerry क BAR रुसे क्याना है है यह देखिए ऐसे काटका है अब हमें टीन यहां पर हें यहां पार है क्योंकि तीन पर वोड़ा गया है तीन हमें यहां से खीचना पड़ेगा और यहां पर हमारा जो कटा था यहां पर हमें उसको मिलाना है यह इस तरीके सो गए ना अब बताईए यह वाली भुज़ा कैसे बनी बाहर के हिसाब से किसके साथ से बाहर की साथ तो आप इस बाहर वाली को आप इसको भी वैसे जाच करिए यहां पर एक चाप ले लिजिए और चाप जहां पर बनाना है यहां पर बनाना है इस पर भी चाप ले लिजिए पहले चाप ही लेना है पूरा दोनों में दोनों में ऐसे कर देना ठीक है अब इसका माप लेना है क्या लेना है माप माप देखिये, बराबर है लगबा, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ही कान देगे, ठीक, अब हमने इसमें देखिए, ऐसे मिलाया गया है, यहां से, मतलब आप अपने जगा से, यहां पर पांच है, तीन है, तीन वाली जगा से मिलाया जाएगा, ठीक, इस तरीके थोड़ा सा कम जादा हो गया जल्दी में कर दिए तो यहां पर आपना पॉइंट ए बी पर है ए वाली भूजा पर है तो आप भी एवन कर सकते हैं एवन हो गया यह सी पर है तो आपका यह सी वन हो गया सी डैस हो गया मतलब उसके बाद आपका यहां पर आपका जो है कि यह करना है लिखना लिखना है और लिखने के लिए आपको कुछ इसमें ज्यादा प्रॉब्लम है जैसे आपने बनाया वह ऐसे लिखना है ठीक है मतलब हो क्या करेंगे सब्सक्राइले लिदिंगे पहले लाइन ध्यां दीजिएगा एक तिर्भूज जो कि इस पर गार र आपको विभाजित किया है इसको नंबरिंग करना है इसके बार में समझाना है ठीक है यहां की आपने लिखा कि बी एस पर बिंदू एक्स टू एक्स थिरी एक्स फोर इस तरीके से मैंने अंकित किया पहले यहीं लिखा तो इसको आप कैसे लिखा जागा ध्यां यह वाला खाना किसक कर अब इसके खानना और इसका वाला खाना इसका मतब सब आपसें बराबर हीरे थे X1 & X2 X1 X2 वराबर X2 और X3 और X3 X3 X4 इस तरीके से यह हो जाएगा और इसी अधार पर हम समझेंगे तो हमें कुछ नहीं सारा चित्र बन गया है बस आपको लिखना लिखना है कहाँ पर कितना था यह अच्छा सिंटिमीटर था यह सारी चीज़ लिख देना है और उसके बाद यहाँ पर मिलाना है इसके जब इसको लिखते हैं मतलब यह क्या है X4C के समानतर आप X3C1 C डैस लिखी मतलब यह बनाया है इसको आपको बताना है मतलब किसके अधार पर कौन बना इसको ज़रू बताना X4C Giulis के समानतर है यह के समानतर है, इसको भी लिख देना है यहीथा वीडियो और इसमें रचना हमने नहीं लिखा है रचना थोड़ा बड़ा होता इसलिए मेन टाइम में ह flaps कैसे बना में उसको देहरा रचना बार बिजिट करिएगा अच्छा लगए तो लाइक शेयर कर दीजिए ना अच्छा लगए दिस्लाइक करें किया कमें पुरा देना ओके